हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज है तेरह जनवरी, तो first of all happy Lohri to all. हम क्यों और कैसे मनाते हैं lohri festival, आज की इस वीडियो में मैं आपसे उसी बारे में बात करने वाला हूं और बताने वाला हूं कुछ इंटरेस्टिंग बातें lohri festival के बारे में। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ आगे और बात करते हैं कि क्यों और कैसे मनाया जाता है lohri festival. लोहड़ी इंडिया में मनाए जाने वाले बहुत बड़े बड़े त्योहारों में से ही एक त्योहार माना जाता है और इसको सिख और हिंदू कम्युनिटी के लोग मिलके हर साल तेरह जनवरी के दिन मनाते हैं। लोहड़ी का बेसिकली मतलब होता है कि जो हमारे यहाँ पंजाबी कम्युनिटी है उनका नया साल, उनका नया साल यहाँ पे तेरह जनवरी को कैसे शुरू होता है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आपने सुना होगा रबी और खारिफ क्रॉप्स के बारे में, जो फार्मिंग होती है तो उसमें दो तरह की क्रॉप्स होती हैं, एक रबी और एक खारिफ क्रॉप्स। जो रबी क्रॉप्स होती हैं वो विंटर में होती है बेसिकली, और इस टाइम पे वो क्रॉप्स हार्वेस्ट किए जाते हैं। तो उस रबी क्रॉप्स का जो मेन प्रोडक्ट होता है शुगर केन यानी कि गन्ना, तो उसको तेरह जनवरी तक हार्वेस्ट कर लिया जाता है। और अब जो तेरह जनवरी के आगे जो भी खेती होगी वो खारिफ क्रॉप्स की होगी, यानी कि गर्मी वाली फसलों की होगी। उसी के साथ साथ तेरह जनवरी तक कहते हैं कि ठंड भी जाने लगती है धीरे धीरे। अब यहाँ से जो है वो दिन लंबे शुरू होने लग जाते हैं, क्योंकि जो गर्मियों के दिन होते हैं वो लंबे होते हैं as compare to night. Yes, तो तेरह जनवरी के बाद जो कल चौदह जनवरी का दिन लगेगा वहां से दिन लंबे होने शुरू हो जाते हैं एज कंपेयर टू नाइट्स, क्योंकि अभी तक जो विंटर सीजन चलता हुआ आ रहा था वहां पे रातें लंबी होती हैं और दिन छोटे होते हैं। तो अभी से आप देखोगे तो वो दिन का जो इंटरवल होता है उसमें जो है टाइमिंग, जो सनलाइट की टाइमिंग होती है वो बढ़ जाएगी। लोहड़ी के दिन बेसिकली लोग अपने परिवार के साथ एंजॉय करते हैं, जिसमें कि फैमिली और फ्रेंड्स सब लोग आ जाते हैं और एक बॉनफायर लगा के लोग उसके चारों तरफ नाचते हैं, गाते हैं और एंजॉय करते हैं, खाना पीना खाते हैं। जैसे कि मूंगफली, गज्जक, रेबड़ी, ये बेसिकली ये चीज़ें होती हैं जो लोहड़ी में प्रसाद की तरह लोगों को दी जाती हैं। और जैसे हम दिवाली के टाइम पे अपने फ्रेंड्स और फैमिली की या मिठाई बांटने जाते हैं, उसी तरह लोहड़ी के दिन गुड़, गज्जक, रेबड़ी और मूंगफली का प्रसाद बंटता है। उसके अलावा आपने सुना होगा कि जब भी ये बॉनफायर के अराउंड हम लोग डांस करते हैं या गाना गाते हैं तो एक बहुत कॉमन सॉन्ग सॉन्ग वहाँ पे यूज होता है जिसका नाम है सुंदर मुंदरिये। तो इस सुंदर मुंदरिये जो जो एक गाना है, ये कहते हैं कि पंजाब में एक रॉबिन हुड होता था। रॉबिन हुड की स्टोरी आपने सुनी होगी, जो अमीर लोगों से चुरा के गरीबों में दान कर दिया करता था। तो वैसा ही एक पंजाब का रॉबिन हुड होता था, उसकी भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है जिसका नाम था धूला भट्टी वाला।
जैसे कि आपने गाना सुना होगा, सुंदर मुंदर ये धूला भट्टी वाला। तो वहाँ पे जो धूला भट्टी नाम का आदमी था, वो कहते हैं कि एक हाईवे रॉबर था। हाईवे रॉबर मतलब जैसे कि मुगल शासक जो होते थे सिक्सटीन सेंचुरी में जो मुगल शासक होते थे, मुगल एम्परर अकबर के टाइम के, तो जब वो राजा महाराजा अपनी सेनाओं के साथ या फिर अपने काफिले के साथ रास्ते से निकलते थे तो वो उन लोगों से खजाना, उनके दिनार, उनके पैसे वगैरह लूट लिया करता था और वो जाके गरीबों में दान कर दिया करता था। तो ये जो सुंदर मुंदर ये सॉन्ग था, ये एक ट्रिब्यूट है उसी धूला भट्टी के लिए। और आपने कॉमनली सुना होगा, जितने भी लोहरी सॉन्ग्स होते हैं उन सॉन्ग्स में एक बार जरूर धूला भट्टी का नाम यूज होता है। लोहरी एक बड़े पैमाने पर हमारे देश के राज्य पंजाब में मनाया जाता है, जहां के आदमी और औरतें ट्रेडिशनल ड्रेस पहन के आदमी भांगड़ा परफॉर्म करते हैं और जो वहाँ की लेडीज होती हैं वो गिद्दा परफॉर्म करती हैं, जो कि एक कलरफुल फोक डांसेस में से एक महत्वपूर्ण नृत्य माना गया है, जिसको जो आदमी परफॉर्म करते हैं उसे भांगड़ा कहते हैं और जो औरतें परफॉर्म करती हैं उसको कहते हैं गिद्दा। लोहड़ी के दिन बेसिकली सारे फैमिली और फ्रेंड्स मिलके बॉनफायर के चारों तरफ एक ऐसा एम्बियंस क्रिएट होता है जहाँ पे लोग नाचते गाते हुए सबको दिल से हैप्पी लोहड़ी विश करते हैं। और वो लोहड़ी का फेस्टिवल बनाने के बाद सबको मूंगफली, गज्जक और रेवड़ी का प्रसाद दिया जाता है, जैसा मैंने अभी आपको बताया। बॉनफायर के चारों तरफ चक्कर लगाते हुए जब लोग नाचते हैं और गाते हैं तो एक रिचुअल के अकॉर्डिंग वो लोग उस बॉनफायर में मूंगफली, गज्जक, रेवड़ी और तिल को प्रवाहित करते हैं, which is believe to be bring the luck. Means उनको ऐसा रिचुअल में माना जाता है कि वो अग्नि में प्रवाहित करने से उनको लक मिलता है। और एक कस्टम रिचुअल के अकॉर्डिंग ये भी माना गया है कि जो ट्रेडिशनल फूड लोहड़ी के दिन मनाया जाता है वो होता है मक्के की रोटी और सरसों का साग, और उसके साथ खाने में लोग गुड़ भी यूज करते हैं। और उसके अलावा जो हम लोग नट्स खाते हैं, नट्स मेरा मतलब है मूंगफली, गज्जक और रेवड़ी का भी खाने के बाद एज अ डेजर्ट इस्तेमाल किया जाता है। सो गाइज, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अब मैं इस वीडियो को शॉर्ट और सिंपल रखते हुए यहीं ख़त्म करता हूँ। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्त और फैमिलीज के साथ, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना चैनल को। अभी भी मैं देख रहा हूँ कि 60% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है जो मेरी वीडियो देखते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार। और happy Lohri to all of you, all of your friends, family and relatives. Enjoy करो डे को। नेक्स्ट वीडियो भी बहुत जल्दी आ रहा है, तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और रिलेटिव्स के साथ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, बाय बाय।